हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं Saurabh Dubey magnet brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। और जैसा कि लास्ट लेक्चर जो था उसमें मैंने सीखा था कि एपी का एनवा पद कैसे निकालते हैं, उसी से रिलेटेड आज हम करने वाले हैं एनसीईआरटी उदाहरण तीन से लेकर दस तक। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहाँ हिंदी मीडियम विद्यार्थियों को मिलती है छठी से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेज, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती हैं के जी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके साथ ही आप ई नोट्स और ई बुक्स भी ग्रैब कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो देर किस बात की, आइए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक और देख रहे हैं उदाहरण संख्या तीन क्या है। एक बार जल्दी से रिकैप कर लेते हैं फॉर्मूला कौन सा वाला जो मैंने आपको सिखाया था। क्या एनवा पद का formula A N equal to क्या होता है दोस्त, A plus N minus one D. ये हमने लास्ट लेक्चर में किया भी था और इससे रिलेटेड सात से आठ उदाहरण भी किए थे। आइए उदाहरण संख्या तीन देखते हैं क्या बोल रहा है। एक एपी का सीरीज दिया हुआ है आपको, मतलब कि एक समांतर श्रेणी दी हुई है दो सात बारह, और इसका आपको दसवां पद निकालना है। बहुत ही आसान है। मैंने क्या बताया था, सबसे पहले जो चीजें आपको दी हुई हैं उसके बारे में लिख लेंगे। जैसे कि इसमें प्रथम पद क्या है दोस्त, प्रथम पद दो है। इसमें सार्वंतर डी क्या है, सार्वंतर डी जब निकालेंगे कैसे बताया था, सात माइनस दो, मतलब अगले वाले पद में से उसके जस्ट पीछे वाला पद आप माइनस कर देंगे, A two minus A one, द्वितीय पद माइनस प्रथम पद, सात माइनस दो करेंगे, यहां से आपको क्या मिल जाएगा, पांच मिल जाएगा। और हमसे पूछ क्या रहा है, दसवां पद, मतलब ए टेन आपसे पूछ रहा है। इतनी बातें क्लियर है। मैंने इस चैप्टर में क्या बताया था कि जो भी चीजें आपको दी हुई हैं उसका आपको क्या लिखना है, फॉर्मूला लिखना है, अपने आप सारा काम बन जाएगा। मतलब कि ए टेन का फॉर्मूला लिखना है तो ए टेन का फॉर्मूला हम यहीं से निकालेंगे। ए एन के फॉर्मूले से क्या होता है, A plus N minus one D, ये होता है हमारा ए एन का फॉर्मूला। ठीक है, अब ए एन को आप ए टेन बनाना चाहते हैं तो एन की जगह पर आप अगर दस रखते हैं तो क्या बन जाएगा ये ए टेन। अब मैंने क्या बोला था लास्ट लेक्चर में बताया था कि अगर यहाँ एन की जगह पर आप दस रखते हैं तो जितनी भी एन दिख रहे हैं हर एक एन की जगह पर आपको दस ही रखना पड़ेगा, मतलब इस वाले एन की जगह पर भी आपको दस रखना पड़ेगा। बताओ मुझे ए की जगह पे क्या रखेंगे, दो, एन की जगह पर क्योंकि यहाँ दस रखा तो यहाँ भी दस माइनस वन, और डी की जगह पर क्या आ जाएगा, तो डी अपना कितना है पांच, तो डी की जगह पर लिख देंगे पांच। कोई दिक्कत यहां तक बिल्कुल क्लियर है, बहुत बढ़िया। दो प्लस दस माइनस एक नौ गुणे पाँच, और पहले हम मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे गुणा करेंगे, नौ गुणे पाँच होता है पैंतालीस, और इस प्रकार से अपना जो दसवां पद आ चुका है वो कितना आ गया, तो फोर्टी सेवन आ गया अपना दसवां पद। कहने का मतलब है इस सीरीज को आप आगे बढ़ाएंगे, जैसे पहला पद है, दूसरा पद है, तीसरा पद है, ऐसे ही चौथा आएगा, पांचवा आएगा, और जो दसवां पद आ रहा होगा वो कितना आ रहा होगा, फोर्टी सेवन। क्लियर है, स्क्रीनशॉट लेंगे, आगे बढ़ रहे होंगे हम। ठीक है, बहुत बढ़िया।
बहुत बेहतरीन। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इसका। तो यहाँ भी एक उदाहरण नंबर चार में बोल रहा है कि एक आपको समांतर श्रेणी दी हुई है, क्या 21, 18, 15 का कौन सा पद माइनस एटी वन है। क्या आपको पता है कौन सा पद माइनस एटी वन होगा? नहीं पता सर। और जब नहीं पता तो क्या करेंगे, उसी पद को हम एनवा पद मान लेंगे। मतलब जब आपको ये नहीं पता होगा कि कौन सा पद माइनस एटी वन होगा, नहीं पता हमें कि माइनस एटी वन कहाँ आएगा, कौन सा पद है, तो हमने क्या मान लिया उसको एनवा पद। आपको भी हमेशा ऐसे ही करना है। यहां देखते हैं तो यहां से ए का मान जो है हमारा प्रथम पद जो है 21 है और सार्वंतर डी बाद वाले में से उसके पहले वाले को माइनस करने पे मिलता है, मतलब 18 माइनस इक्कीस कितना आ जाएगा दोस्त, तीन आ जाएगा। क्लियर है? ये चीजें आप लिख लेंगे तो आगे का सॉल्यूशन बहुत ईजी है, आप खुद से कर लेंगे। बस आपको ये समझ में आना चाहिए ये कैसे लिखना है, कि क्या पूछ रहा है और क्या-क्या आपको दिया हुआ है। क्लियर है बातें? कोई डाउट यहां तक? तो जल्दी से बताओ इसमें किसका फॉर्मूला लिखना चाहिए। सर जो पता है। क्या आपको ए का फॉर्मूला आता है, डी का फॉर्मूला आता है? नहीं सर। क्या आपको ए एन का फॉर्मूला आता है? हाँ सर। तो ए एन का फॉर्मूला लिखेंगे, क्या होता है, A plus N minus one D. A N की जगह पे आ जाएगा माइनस का एटी वन, ए की जगह पर आ जाएगा twenty one plus N minus one. N तो नहीं पता है दोस्त, एन तो नहीं पता है और एन हमसे पूछ रहा है, एन नहीं पता है कि कौन से नंबर पर आएगा, कौन सा पद, मतलब आपसे एन पूछ रहा है, है ना, कौन सा पद, एनवा पद, कौन सा पद। आगे बात समझ में। डी का मान कितना है, माइनस का तीन है, हमेशा कोष्ठक में लिखेंगे क्योंकि बिना कोष्ठक के लिखेंगे गलत हो जाएगा। आगे बात समझ में। यहां देखें, इस माइ इस 21 को इधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस अट्ठारह, और ये 21 इधर प्लस का है, इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा। और यहां पर हम लिख रहे होंगे n minus one into minus three, minus अट्ठारह माइनस इक्कीस कितना हो जाएगा, माइनस का उनतालीस, माइनस का थर्टी नाइन। ये माइनस तीन यहां गुणा हो रहा है, इधर लाएंगे तो भाग हो जाएगा माइनस तीन, और यहां पर बच गया अपना n minus one. Minus से माइनस कैंसिल करेंगे, थ्री वन जा थ्री एंड यहाँ वन एंड थ्री मतलब थर्टीन, थर्टीन इक्वल टू आ गया हमारा n minus one. तो यहां से अगर आप n का मान निकालते हैं, मतलब माइनस वन को इधर भेजते हैं तो क्या हो जाएगा, प्लस वन, मतलब थर्टीन प्लस वन। तो यहां से जो आपका n निकल के आया वो कितना आ गया, फोर्टीन। आपसे क्वेश्चन पूछा था कि कौन सा पद माइनस एटी वन होगा, तो मतलब चौदहवां पद जो होगा, फोर्टीन्थ टर्म जो होगी वो कितनी हो जाएगी, माइनस का एटी वन। क्लियर है बातें? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे और हम आगे बढ़ेंगे, और हम आगे बढ़ रहे होंगे। क्लियर है बातें यहां तक? मतलब मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था, एक बार फिर से आपको बता रहा हूं कि ये जो फॉर्मूला होता है अपना, इसमें चार चीजें हैं। चार चीजें कौन कौन सी, A N, A, एन और डी, चार चीजें हैं। इन चार चीजों में हमेशा आपको तीन चीजें पता होंगी। जैसे इसी क्वेश्चन में देखें, ये पहली चीज पता है आपको, दूसरी और ये तीसरी और चौथी हमेशा आपसे पूछा जाएगा। जो भी चौथा टर्म होगा, चौथा वेरिएबल होगा, वो आपसे क्या होगा, पूछा जाएगा। क्लियर है बातें? मतलब चार चीजों में, इन चार चीजों में ए एन, ए एन और डी में तीन चीजें हमेशा आपको पता होंगी, चौथा आपको निकालना, बस इतना ही काम करना है इसमें। स्क्रीनशॉट ले चुके हैं, आगे बढ़ रहे होंगे और हम देखेंगे अब उदाहरण संख्या पांच। क्या बोल रहा है, वह एपी निर्धारित कीजिए जिसका तीसरा पद पांच और सातवां पद नौ हो। पहला काम क्या है कि जो भी दिया है उसको हम बहुत अच्छे से लिख लेंगे। बोल रहा है तीसरा पद पांच और सातवां पद नौ, सातवां पद नौ, ये दो बातें आपको पता है। मैंने क्या बताया था, जो भी पता है उसका फॉर्मूला लिखेंगे। मतलब कि ए थ्री का फॉर्मूला कहां से आएगा, ए एन से। कैसे आएगा, एन की जगह थ्री रखने पर। एन की जगह थ्री रखते ही क्या बन गया ये ए थ्री, एन की जगह थ्री रखते ही क्या बन गया ए थ्री बराबर। क्या आपको ए पता है? कुछ नहीं पता सर, कुछ नहीं पता। एक चीज पता है कि जो एन यहां रखेंगे वही एन यहां रखेंगे। यहां थ्री रखा तो यहां भी थ्री, थ्री माइनस वन क्या हो जाएगा, three minus one D. A three का मान आपको पहले से पता है पांच, तो यहां पांच रखेंगे, ए प्लस टू डी। इसको बनाएंगे हम समीकरण संख्या एक। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ए सेवन, अब एन की जगह हमें सेवन रखना पड़ेगा, मतलब यहां भी सेवन आएगा और यहां भी सेवन आएगा, मतलब A seven equal to A plus seven minus one D. क्या किया मैंने, यहां भी सेवन रख दिया, यहां भी सेवन, बाकी सबको ऐसे ही कॉपी कर दिया। क्लियर? सेवन ही क्यों रखा, क्योंकि हमें सेवेंथ टर्म सातवां पद पता है। सातवें पद का मान क्या है, ए सेवन का मान हो गया नौ, ए प्लस छह डी। समीकरण संख्या दो। चैप्टर थ्री में हमने ऐसे खूब सारे समीकरण सॉल्व करना सीखा है, उसी की हेल्प से इसको हम सॉल्व कर रहे होंगे। सबसे पहले हम कोई भी समीकरण लिख लेते हैं, ऐसे लिख लो, समीकरण एक से ए का मान निकालने पर, ए का मान निकालने पर क्या होगा, यहां से आप अगर ए का मान निकालते हैं तो ए बराबर कितना हो जाएगा, टू डी को इधर भेजेंगे, पांच माइनस दो डी, ए बराबर पांच माइनस दो डी। ए का मान आ गया हमारे पास। अब इस ए का मान कहां से निकाला था दोस्त, समीकरण एक से, तो कहां पे रखेंगे, समीकरण दो में। चैप्टर तीन में प्रतिस्थापन विधि पढ़ा था समीकरण हल करने के लिए, वही काम कर रहे हैं कि यहां से ए का मान निकालो और यहां पर रख दो। तो लिखेंगे समीकरण दो में ए का मान रखने पर, ए का मान रखने पर क्या होगा, समीकरण दो में रख के बताइए क्या होगा। समीकरण दो क्या है, नौ बराबर ए प्लस छह डी, नौ बराबर ए प्लस छह डी, ए की जगह पे क्या लिखेंगे, पांच माइनस दो डी और उसके बाद है हमारा प्लस छह डी। क्लियर है, चीजें आसान है। इस पांच को इधर भेजेंगे, नौ में से माइनस होगा ये, नौ माइनस पांच, छह डी माइनस दो डी होता है अपना चार डी, नौ माइनस पांच करेंगे चार आ जाएगा, चार डी, और डी का मान यहां से चार बटे चार मतलब कि एक आ रहा होगा। कितना आ जाएगा, डी का मान एक आ जाएगा। आप चाहें तो इसको विलोपन विधि से भी सॉल्व कर सकते हैं, आपकी मर्जी है वो, ठीक है। डी का मान कितना आ गया, एक आ गया। अब डी का मान हम क्या करेंगे, समीकरण संख्या एक में रखेंगे। डी का मान कहां रखेंगे, समीकरण संख्या एक में। तो हम लिखेंगे डी का मान, क्या लिखेंगे, डी का मान समीकरण एक में रखने पर लिखेंगे, डी का मान समीकरण एक में रखने पर, रखने पर क्या हो जाएगा, समीकरण एक में रखने पर जब d का मान कितना आया है एक, समीकरण एक ये रहा, पांच बराबर ए प्लस टू डी, पांच बराबर ए प्लस टू डी, और d की जगह कितना रख दिया दोस्त, ए, पांच बराबर a plus two into one कितना होता है टू, टू को इधर लाएंगे माइनस होगा, फाइव माइनस टू, तो ए का मान आ गया थ्री। अगर आपको ए का मान पता हो और डी का मान पता हो तो आप दुनिया की कोई भी एपी मतलब कोई भी समांतर श्रेणी लिख सकते हैं, कोई भी। कैसे, तो अभिष्ट समांतर श्रेणी क्या हो जाएगी, मैं यहां पे लिख देता हूं, समांतर श्रेणी क्या हो जाएगी, एपी क्या हो जाएगा जिसके बारे में ये पूछा जा रहा है हमसे, तो एपी हो जाएगा, सबसे पहले प्रथम पद लिखेंगे तीन, इसमें डी को जोड़ के लिखेंगे तीन और एक चार, चार और एक पाँच, पाँच और एक छः, तो ये अपना एपी हो जाएगा। क्लियर है बात, कोई डाउट, कोई डाउट है यहां पर, समझ में आ गया ना? एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे। देखो एक बार मैं फिर से समझाना चाह रहा हूं कि जो भी आपको उदाहरण में दिया हुआ है, जो भी चीजें यहां पे दी होती हैं, पहले उसको लिख लो, और जो भी चीजें आप लिखने के बाद देखो कि जो भी चीजें पता है, जैसे यहाँ पे ए थ्री और ए सेवन पता है, उसका फॉर्मूला लिख दो। ए थ्री का फॉर्मूला लिखा, एक समीकरण बना था हमारे पास, ए सेवन का फॉर्मूला लिखा, एक समीकरण बना, दोनों समीकरणों को सॉल्व किया, ए और डी का मान आ गया। ए और डी का मान अगर हमें पता है तो एपी लिखना बड़ा ही आसान काम हो जाता है हमारे लिए। तो इसका एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना अगला उदाहरण, उदाहरण संख्या छह। उदाहरण संख्या छह में बोल रही है कि क्या संख्याओं की सूची पांच, ग्यारह, सत्रह, तेईस का कोई पद तीन सौ एक है। आइए समझते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आपके आ चुका है। ऐसा एक क्वेश्चन आपके प्रश्नावली में भी मिलेगा, प्रश्नावली पांच दशमलव दो में मिल रहा होगा आपको ऐसा ही एक बेहतरीन प्रश्न, है ना। समझते हैं इसको। एक हमारे पास सीरीज दिया हुआ है जो arithmetic progression में, मतलब कि समांतर श्रेणी में है, और ये सीरीज है अपने पास। कौन सी सीरीज है, पहले सीरीज लिखेंगे, पांच, ग्यारह, सत्रह और तेईस, और ये चलता जा रहा है। इसमें प्रथम पद हमारे पास आ गया पांच। अगर हम बात करते हैं डी के मान का, तो डी का मान आ जाएगा ग्यारह माइनस पांच मतलब कि छः। और पूछ रहा है तीन सौ एक, क्या कोई पद तीन सौ एक है? हमने मान लिया है, हमने मान लिया कि कोई ना कोई पद तीन सौ एक है, तो कौन सा पद तीन सौ एक होगा? सर हमें क्या पता कौन सा पद तीन सौ एक होगा। जब नहीं पता कि कौन सा पद, तो हम क्या मान लेते हैं, एनवा पद। तो ए एन हमें कितना दिया हुआ है यहाँ पे, तीन सौ एक। क्लियर है बात, कोई डाउट नहीं है। अब क्या करना है, अब आपको जो पता है उसका फॉर्मूला लिखना है। एक ही नियम मैंने बताया, कुछ ज्यादा बताया नहीं इसमें। ए एन का फॉर्मूला लिखेंगे। ए एन का फॉर्मूला होता है A plus N minus one D. ये अपना ए एन का फॉर्मूला होता है। ए एन का फॉर्मूला लिख दिया, सबकी वैल्यू पुट करेंगे। ए एन की वैल्यू है थ्री जीरो वन बराबर ए का मान है पांच, एन का मान है नहीं पता, डी का मान है छह, मान रख दिया, कोई दिक्कत वाली बात। इस पांच को इधर लेकर आएंगे तो तीन सौ एक माइनस पांच हो जाएगा बराबर एन माइनस वन इंटू छः। तीन सौ एक में से आप पांच को माइनस करेंगे तो दो सौ छियानवे हो जाएगा, एन माइनस वन इंटू छः। अब इस छः को इधर भेजेंगे तो डिवाइड करेगा, कैसे? यहां से दो सौ छियानवे बटे छः हो जाएगा, दो सौ छियानवे बटे छः, और यहां बच गया हमारे पास एन माइनस वन। कोई डाउट यहां तक? क्या ये कट रहा है? आइए देखते हैं। छह सौ छियानवे इसको कट करेंगे, दो सौ छियानवे इसको भाग देके सिखाता हूं मैं, जिससे आपको ज्यादा समझ में आए। दो सौ छियानवे है, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर फाइव सिक्स, ठीक है, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर। आपने देखा ये कैंसिल नहीं हुआ सर। सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर कितना आ गया, थ्री सॉरी टू आ जाएगा। आपने देखा ये कैंसिल ही नहीं हुआ, मतलब शेषफल जीरो नहीं आया, ये पूरा पूरा डिवाइड नहीं हुआ। और नहीं हुआ तो कितना आ गया, इसको आप छोटा कर सकते हैं तीन से, दो से काट दो, दो तीन छः, और दो से काटेंगे वन फोर एंड एट। अब इसको काटेंगे तो थ्री फोर जा, वही आएगा फोर्टी नाइन, और यहाँ पर आ जाएगा वन बाई टू। इसको भाग करना तो आता है ना, एक सौ अड़तालीस बटे तीन वैसे ही करेंगे तो वही आ जाएगा उनचास एक बटे दो, या इसको एक सौ अड़तालीस बटे तीन ही लिख लो, ज़्यादा बढ़िया है। अभी तो आगे वन भी तो बचा है अपना। ये हो गया एक सौ अड़तालीस बटे तीन, और ये वन आएगा प्लस का वन इधर। अब ये जाके वन तीन वन में मल्टीप्लाई होगा तो एक सौ अड़तालीस प्लस तीन बटे तीन, समझ में आ रहा है ये? एक सौ अड़तालीस में तीन को ऐड करेंगे एक सौ इक्यावन बटे तीन। आप देख पा रहे हैं कि n का मान एक सौ इक्यावन बटे तीन आ गया। इसको हटा दो, इसको हटा दो, हम इसको भाग करेंगे, है ना, क्योंकि यहाँ पर अपने पास वन बचा था ना, मैंने वन को देखा नहीं था, वन भी तो आएगा, इसमें जुड़ेगा और ऐसा आएगा। एक सौ इक्यावन बटे तीन को जब आप भाग करते हैं तो क्या आता है, n बराबर एक सौ इक्यावन बटे तीन, तीन पंजे पंद्रह हो जाएगा, एक जीरो आ जाएगा और एक बटे तीन। यहां पर n का मान, n क्या है, n number of terms है, पदों की संख्या। पदों की संख्या या तो एक होगी, या तो दो होगी, या तो तीन होगी, या तो चार होगी, या तो पांच होगी, मतलब कोई ना कोई धनात्मक पूर्णांक होगी। अब जैसे मान लो एक लाइन लगी है बच्चों की, अब मैं बोलूं कि काउंट करो, बच्चों की एक लाइन लगी है, काउंट करके बताओ कितने स्टूडेंट हैं उस लाइन में। तो या तो दस स्टूडेंट होंगे, बीस होंगे, पंद्रह होंगे, सोलह होंगे, अट्ठारह होंगे, तीस होंगे, पैंतीस होंगे, मतलब एक धनात्मक पूर्णांक होगा। क्या ऐसा आएगा क्या कि साढ़े दस साढ़े दस बच्चे आए हैं? नहीं होगा। क्या एक बच्चे को आधा काट के वहां खड़ा कर दोगे लाइन में? नहीं होगा। मतलब अगर किसी किसी चीज की संख्या आप ज्ञात करते हैं, चाहे वो स्टूडेंट हो चाहे वो पद हो, तो हमेशा एक धनात्मक पूर्णांक आना चाहिए। बच्चों की संख्या ना तो माइनस हो सकती है, क्या माइनस पांच बच्चे हो सकते हैं उस लाइन में? नहीं। तो यहाँ पदों की संख्या भी कभी भी माइनस में नहीं होगी, कभी भी डेसिमल में नहीं होगी, कभी भी फ्रैक्शन यानी कि भिन्न में नहीं होगी। मतलब यहाँ n जो है वो भिन्न में नहीं हो सकता, एक धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए। N का मान क्या लिखेंगे, n का मान एक धनात्मक पूर्णांक पूर्णांक होना चाहिए, जो यहां पे नहीं है।
अतः अब n का मान 50 एक बट्टे तीन आया, मतलब ये जो संख्या है 301 ये इस लाइन में कहीं भी नहीं आएगी, इसका कोई भी पद 301 नहीं हो सकता, इसका कोई भी पद 301 नहीं हो सकता। आगे बात समझ में, क्यों नहीं हो सकता? अगर ये 50 आ जाता या इक्यावन आ जाता तब तो बात बन जाती, लेकिन ना तो ये 50 है ना तो ये इक्यावन है, मतलब कोई भी धनात्मक पूर्णांक आता तो बात बन जाती, तब तो ये होता पद। अब ये धनात्मक पूर्णांक ही नहीं है, ये तो भिन्न है, मतलब कि इस पूरे arithmetic progression में, ये समांतर श्रेणी में कहीं भी 301 हमें नहीं दिखाई देगा। अतः 301 दिए गए समांतर श्रेणी का पद नहीं होगा, दिए गए समांतर श्रेणी का पद नहीं है, नहीं है। क्लियर है बातें, कोई डाउट नहीं है। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑलरेडी मैंने लिख दिया है। और ऐसा ही एक क्वेश्चन, आई होप कि वो क्वेश्चन नंबर सिक्स है प्रश्नावली पाँच दशमलव दो का, बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन है, बस यहाँ पे नंबर बदल जाएगा, 301 की जगह कुछ और होगा, ठीक है। तो उसको आप 600 कुछ है वो, तो उसको आप क्या करेंगे, खुद से सॉल्व करने की एक बार कोशिश करेंगे, बिल्कुल ऐसे ही करना है, है ना, आसान है। और याद रखना है कि n का मान कभी भी ना तो निगेटिव हो सकता है, ना भिन्न में हो सकता है, ना दशमलव में हो सकता है। इतनी बात दोस्त याद रखेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना उदाहरण संख्या सात। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के भी आपके दो से तीन सवाल आपको प्रश्नावली में मिल जाएंगे। दो अंकों वाली कितनी संख्याएं तीन से विभाज्य हैं? दो अंकों वाली कितनी संख्याएं तीन से विभाज्य हैं? दो अंकों की संख्या जो स्टार्ट होती है दोस्त, कहाँ से? दस से स्टार्ट होती है और कहाँ तक जाती है? 99 तक। आपको एक ऐसा समांतर श्रेणी बनाना है जिसमें सारे पद तीन से विभाज्य हों। कहने का मतलब सबसे छोटी दो अंकों वाली कौन सी संख्या है जो तीन से विभाज्य है? क्या दस है? नहीं, तीन के टेबल में दस नहीं आता। क्या ग्यारह है? नहीं। क्या बारह है? हाँ, थ्री फोर जा ट्वेल्व, मतलब पहला बारह मिल गया। बारह में तीन जोड़ते रहो पंद्रह, पंद्रह में तीन जोड़ दो अट्ठारह, ऐसे चलता चला जाएगा। जो लास्ट में पद दिख रहा है क्या ये तीन से विभाज्य है? हाँ सर। तो आखिरी पद क्या हो जाएगा? निन्यानवे हो जाएगा। आखिरी पद क्या हो जाएगा? निन्यानवे हो जाएगा, क्योंकि हमसे केवल दो अंकों वाली संख्याओं की बात कर रहा है तो हम दो अंकों वाली संख्याओं में ही डील कर रहे होंगे। यहाँ पे जितनी भी संख्याएं लिखी हैं इसमें बहुत सारी संख्याएं बीच में भी आएंगी, जो मैंने डॉट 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 लगा दिया। हर एक संख्या तो लिखनी नहीं है, है ना। ऐसा नहीं करोगे ना कि सारी संख्या लिख के गिन रहे हो एक दो तीन चार, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं करना। हमने एक सीरीज बना लिया, एक समांतर श्रेणी बना ली। अब इसमें पूछ रहा है कि कितनी संख्याएं होंगी।
क्वेश्चन क्या बन गया कि इस समांतर श्रेणी में पदों की संख्या ज्ञात करें, ऐसा क्वेश्चन बन चुका है अपने पास। आसान है, कैसे, आइए देखते हैं। यहां पर जल्दी से मुझे बताएंगे ए का मान क्या है। तो सर ए का मान है 12, डी का मान कितना है 15 माइनस बारह मतलब कि 3। ये श्रेणी बनानी आनी चाहिए आपको, है ना, तभी काम बनेगा। आखिरी पद कितना है, आखिरी पद को हम ए एन लिखते हैं क्योंकि हमें नहीं पता है ना कि ये कौन से नंबर का पद है। क्या आपको पता है कौन से नंबर का पद है? नहीं पता, तो हमने मान लिया कौन से नंबर का है, एनवें नंबर का है। ए एन कितना हो गया, 99। अब इसमें से आपको किसका फॉर्मूला आता है, सर ए एन जिंदाबाद है, ए एन जिंदाबाद है तो ए एन का फॉर्मूला लिखेंगे क्या, A plus N minus one D. A N का मान रखेंगे 99, ए की वैल्यू कितनी है 12 plus N minus one, N minus one, N तो आपको पता नहीं है, और डी की वैल्यू कितनी है 3। कोई डाउट यहां तक नहीं है। अब ये 12 इधर आएगा माइनस होगा, मतलब 99 minus twelve equal to N minus one three. 99 minus twelve is nine minus two is seven, nine minus one is eight, eighty seven. और ये 3 इधर आके इसको डिवाइड करेगा, यहां से आ जाएगा एन माइनस वन, थ्री से इसको कैंसिल करेंगे, थ्री टू जा सिक्स एंड टू एट, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी नाइन माइनस इधर है 1, इधर आएगा तो प्लस का 1 हो जाएगा दोस्त। और यहां से एन कितना आ गया, यहां से एन आ गया 30। मतलब ये कितनी संख्याएं होंगी, ऐसी 30 संख्याएं होंगी। पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी संख्या, ये कौन से नंबर पर आ रही है, तीसवें नंबर पर आ रहा है। मतलब ऐसी कितनी संख्याएं होंगी दोस्त, ऐसी 30 संख्याएं होंगी दो अंकों वाली, जो 3 से क्या होती हैं, विभाजित होती हैं। एक बार इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, हम आगे बढ़ रहे होंगे और देख रहे होंगे आज का आखिरी उदाहरण, उदाहरण संख्या 8। उदाहरण संख्या 8 में क्या है, एक आपको एपी की सीरीज दी हुई है जिसका नाम है 10 7 4 माइनस बासठ तक गई है, का अंतिम पद से, मतलब अंतिम पद से प्रथम पद की ओर, यहां से स्टार्ट करना है आपको, ग्यारहवां पद ज्ञात कीजिए, ग्यारहवां पद। ठीक है, हमें फॉर्मूला पता है कि अंतिम से एनवां पद, अंतिम से एनवां पद, अंतिम से एनवां पद क्या होता है, a plus N minus one D नहीं, L minus N minus one D. पिछली क्लास में ये फॉर्मूला मैंने आपको बताया था। ठीक है, ये फॉर्मूला होता है जब अंतिम से आपको निकालना होता है इधर से। अब कौन सा पद निकालना है आपको, ग्यारहवां मतलब एन का मान कितना हो जाएगा, ग्यारह। एल मतलब अंतिम पद, एल क्या है, अंतिम पद, अंतिम पद क्या है दोस्त, माइनस का बासठ, माइनस एन का मान कितना दिख रहा है आपको, ग्यारह, तो ग्यारह लिखेंगे, ग्यारह माइनस वन, और यहाँ डी का मान निकालेंगे अगर तो सात माइनस दस, डी का मान कितना हो रहा होगा यहाँ पे, सात माइनस दस, और ये कितना आ जाएगा, माइनस का तीन, तो डी का मान माइनस का तीन है। हमेशा कोष्टक में लिखेंगे, जब भी डी माइनस में आएगा हमेशा आप किस में लिखेंगे, कोष्टक में लिख रहे होंगे। ये लिख दिया मैंने। अब क्या कर रहे होंगे यहाँ पे, माइनस बासठ माइनस ग्यारह माइनस एक कितना होता है, दस गुणे और ये माइनस का तीन, माइनस बासठ माइनस माइनस प्लस दस गुणे तीन तीस, माइनस बासठ और प्लस तीस कितना हो जाएगा, माइनस बत्तीस, माइनस बत्तीस। मतलब कि अगर आप आखिरी से दसवां पद देख रहे होंगे, इसका दसवां नहीं ग्यारहवां पद इधर से चेक करेंगे, ये पहला पद है अंतिम से, यहाँ दूसरा आएगा, तीसरा आएगा, ऐसे ही अंतिम से आप ग्यारहवां पद देखेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस बत्तीस आ जाएगा। क्लियर है बातें? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार टेंथ में cbse में भी पूछा है और स्टेट बोर्ड में भी पूछा जा चुका है कई बार। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे इसका। तो आई होप उदाहरण संख्या आठ आपको बहुत बढ़िया से समझ में आ चुका होगा। अब हम देखते हैं अगला उदाहरण, उदाहरण संख्या नौ। नौ में क्या बात हो रही है, रुपीज एक हजार, एक हजार रुपए की धनराशि है, आठ परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज पर। किस ब्याज की बात हो रही है, साधारण ब्याज पर। याद रखना साधारण ब्याज अलग है। एक हमने क्वेश्चन किया था मिश्रधन वाला, उसमें अलग था, चक्रवृद्धि ब्याज, ब्याज था वो, ठीक है। तो हजार रुपए की धनराशि है, आठ परसेंट लग रहा है दर इस पे, साधारण ब्याज पर निवेश की जाती है। प्रत्येक, प्रत्येक वर्ष के अंत में ब्याज परिकलित कीजिए। क्या ये ब्याज एक एपी बनाते हैं? यदि ऐसा है तो इस तथ्य का प्रयोग करते हुए तीस वर्षों के अंत में ब्याज का परिकलन करना है। बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है ये। आइए देखते हैं। सबसे पहले आपके पास हजार रुपए थे पहले वर्ष में, प्रथम वर्ष में, पहला जब आपने निवेश किया था, जब आपने जमा किए थे। अब इस पे आपको आठ परसेंट का वार्षिक ब्याज मिल रहा है, मतलब हजार रुपए का आठ परसेंट मिल रहा होगा आपको हमेशा, हर एक साल। कितना आ जाएगा, हजार रुपए का आठ परसेंट निकालेंगे, अस्सी रुपए। बड़ा कम मिला है ना, ज्यादा मिलना चाहिए था। तो अस्सी रुपए आपको ब्याज मिल रहे हैं हर साल, मतलब कि अगले साल ये जो पैसा है ये एक हजार अस्सी बन जाएगा। अब क्योंकि साधारण ब्याज है, साधारण ब्याज में क्या होता है कि हर साल बस यही ऐड होगा अस्सी अस्सी रुपए, है ना। तो इसके बाद उसके अगले साल कितना बन जाएगा, अस्सी में अस्सी और जोड़ेंगे तो ये ग्यारह सौ साठ रुपये बन जाएगा, और ऐसे ये चलता चला जाएगा।
तो क्या यह एक एपी बना रहा है? तो यहाँ आप दो सब में डिफरेंस देखेंगे तो 80 80 का डिफरेंस है, यहाँ भी 80 का डिफरेंस है और यहाँ भी 80 का डिफरेंस है, मतलब कि ये एक एपी सीरीज है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। ये बात तो क्लियर है कि ये समांतर श्रेणी सीरीज बना रही है, क्लियर है बात, ठीक है। अब आगे क्या पूछ रहा है कि अगर ये समांतर श्रेणी बना रही है तो 30 वर्षों के अंत में कितना ब्याज हो जाएगा। मतलब या तो आप 30 बार लिख के कैलकुलेट करो, जैसे मैंने 3 बार किया है ऐसे ही 30 बार लिखना पड़ेगा आपको। जैसे चौथी बार लिखेंगे तो इसमें 80 और जोड़ेंगे तो 1240 हो जाएगा, फिर 80 जोड़ेंगे फिर 80, तो ऐसे 30 बार करो या तो आप, जो नियम नहीं कहता है क्योंकि हमें फॉर्मूला आता है। मतलब इसका 30वां पद कौन सा होगा ये पूछना चाह रहा है। 30 साल में जो आएगा वो 30वां पद होगा। ये पहले साल का पहला पद, दूसरे साल का दूसरा पद, तीसरे साल का तीसरा पद, चौथे साल का चौथा पद, तो तीसवें साल का तीसवां पद। इसमें क्या क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास? ए का मान हमें पता है 1000 और हमें डी का मान पता है 1080 में से 1000 को माइनस करने पे 80 आएगा। और हमें क्या पता है, तो हमें इसमें ए तीस का मान हमें निकालना है। कौन सा फॉर्मूला लगाना पड़ेगा? ए एन। ए एन बराबर क्या होता है? A plus N minus one D. Clear है बात, कोई डाउट यहां तक नहीं है। ए एन का मान कितना है? ए एन की जगह पे 30 रखेंगे क्योंकि हमें ए तीस निकालना है। ए का मान कितना है? 1000। एन, एन यहां पर आपने 30 रखा तो यहां भी आपको 30 रखना पड़ेगा, 30 माइनस वन। और डी का मान कितना है दोस्त? 80। डी की जगह पे हम लिख देंगे 80। क्लियर है बात, ठीक है। इसको हम कैलकुलेट करेंगे और हमारा ए थर्टी आ जाएगा। कैसे? एक हजार तीस माइनस एक होता है बीस, सॉरी उनतीस, तीस माइनस एक होता है उनतीस गुणे अस्सी। एक हजार धन आठ से गुणा करेंगे इसमें, आठ को नौ से गुणा करेंगे बहत्तर होगा, सात कैरी हो गया, आठ को दो से गुणा करेंगे सोलह और सात तेईस होता है, और एक जीरो लगा देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत। और इसमें जब आप हजार जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा? तीन हजार तीन सौ बीस। मतलब अगर आपने तीस साल तक हजार रुपए बैंक में जमा किया है आठ परसेंट की वार्षिक साधारण ब्याज पर, तो तीस साल के बाद आपको तीन हजार तीन सौ बीस रुपए मिलेंगे। मतलब ए थर्टी कितना आ गया? तीन हजार rupees three thousand three hundred and twenty. अब बताओ कोई डाउट है इसमें? समझ में आ गई चीजें? ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे एक बार।
तो ये फायदा है एपी पढ़ने का, मतलब ये बड़ी से बड़ी कैलकुलेशन फॉर्मूले का यूज करके आप मतलब सेकेंडों में कर सकते हैं। आगे बात समझ में नहीं तो कहाँ तीस, अब तीन सौ साल बाद पूछता, तीन सौ साल तक तो कोई खैर जिंदा ही नहीं रहता इंसान, क्यों ही पैसे जमा करेगा। लेकिन एक सवाल बता रहा हूँ, ये तो तीस साल बाद पूछ रहा है, मान लो तीन सौ साल बाद आपको निकालना होता तो तीन सौ बार लिखना पड़ता है ना। तो ये फॉर्मूला लगाएंगे फटाफट, इतने में ही आंसर आपका आ जाएगा। तो I hope कि ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लियर हो रही होंगी। आइए देखते हैं उदाहरण संख्या दस। फूलों की एक क्यारी की पहली पंक्ति में तेईस गुलाब के पौधे हैं। ये किसी माली ने सवाल बनाया, जो गार्डनर होते हैं हमारे, जो पौधे वौधे लगाते हैं, तो उन्होंने ये सवाल बनाया है। फूलों की एक क्यारी की पहली पंक्ति में तेईस गुलाब के पौधे हैं, दूसरी पंक्ति में इक्कीस गुलाब के पौधे हैं, तीसरी में उन्नीस गुलाब के पौधे हैं, ऐसे चलता चला जा रहा है। मतलब अगर मैं पहली पंक्ति की बात करूं तो उसमें तेईस गुलाब हैं, दूसरी पंक्ति की बात करूं तो इक्कीस गुलाब हैं, फिर उन्नीस गुलाब हैं, और ऐसे चलता चला जा रहा है। उसकी अंतिम पंक्ति में पांच गुलाब के पौधे हैं, यहाँ उसकी पंक्तियां खत्म खत्म हो जा रही हैं और उसमें पांच गुलाब के पौधे हैं। तो पूछ रहा है आपसे कि इस क्यारी में कुल कितनी पंक्तियां होंगी, इस क्यारी में क्या है, कुल कितनी पंक्तियां हैं। बहुत ही आसान सवाल है। ये पहली पंक्ति, ये दूसरी पंक्ति, ये तीसरी पंक्ति, ये कौन सी पंक्ति नहीं पता, तो मैंने मान लिया ये एनवी पंक्ति है। मतलब आपको प्रथम पद पता है ए, ये एपी बना रहा है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। हमें प्रथम पद ए पता है तेईस, डी का मान इक्कीस माइनस तेईस करेंगे, हमेशा दूसरे में से पहले को घटाना है, बार बार बताता हूं मैं। ये माइनस का दो आ जाएगा, और ये कौन से नंबर पर आ रहा है, ये पहले, ये दूसरे, ये तीसरे, ये कौन से नंबर पर नहीं पता सर, तो मैंने मान लिया ये एनवें नंबर पर आएगा पाँच। यहां तक कोई डाउट? बार बार यही क्वेश्चन हम कर रहे हैं, कुछ नया नहीं किया है, ठीक है। अब हम किसका फॉर्मूला लिख सकते हैं इसमें? क्या ए का फॉर्मूला होता है, डी का होता है? नहीं होता है। सीधे ए एन का फॉर्मूला हमें पता है, तो हम ए एन का फॉर्मूला लिखेंगे। ए एन का फॉर्मूला क्या होता है? A plus N minus one D. A N का मान हमें पता है, ए एन का मान हमें पाँच पता है, तो पाँच लिखेंगे, और ए का मान है तेईस प्लस एन हमें निकालना है, नंबर ऑफ टर्म्स, पदों की संख्या, और डी का जो मान है वो माइनस का दो है, जब भी माइनस आएगा आपको कोष्ठक लगाना ही लगाना है, ठीक है। ये बात भूलनी नहीं, मैं बार बार बोलता हूँ इसीलिए। ये तेईस को इधर लाएंगे, माइनस हो जाएगा, पाँच माइनस तेईस बराबर एन माइनस वन और इन ब्रैकेट माइनस टू, पाँच माइनस तेईस करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस अट्ठारह। कितना हो जाएगा, माइनस अट्ठारह। और ये माइनस दो को इधर लाएंगे तो भाग करेगा इसे, इधर कितना बचा, एन माइनस वन, दो से दो कट, माइनस से माइनस कट गया, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, तो यहाँ पे नाइन है और ये माइनस का इधर आएगा वन, प्लस हो जाएगा, तो एन का मान यहाँ पर हमारे पास आ चुका है कितना, दस। एन का मान कितना आ चुका है, दस आ चुका है। मतलब इस क्यारी में कुल कितनी पंक्तियां हैं, तो हम आंसर कैसे लिखेंगे, क्यारी में कुल पंक्तियों की संख्या कितनी हो जाएगी दोस्त? कुल पंक्तियों की संख्या दस है, दस है। ठीक है, एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे। आई होप कि ये समझ में आ गया होगा। मतलब अगर वर्ड प्रॉब्लम भी दे रहे हैं तो इसके पहली बात तो वर्ड प्रॉब्लम बड़े ही आसान से होते हैं, मतलब इसको पढ़ के ये सीरीज बनाना दुनिया का सबसे आसान काम है, और ये सीरीज बना लिया तो आंसर निकालना उससे भी आसान काम है। ओवरऑल ऐसे क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा ईजी होते हैं। ठीक है, प्रैक्टिस करना लेकिन पड़ेगा आपको, और ये स्कोरिंग चैप्टर है, एकदम बेहतरीन प्रैक्टिस कर लो। एक बार अगर मन लगा के ये वाला चैप्टर कर लिए तो दोबारा रिवीजन की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, पेज पलटते ही रिवीजन हो जाता है। लेकिन पहली बार जम के मेहनत करनी पड़ेगी आपको। क्लियर है बातें? ठीक है, स्क्रीनशॉट आपने ले ही लिया तो आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। जितना भी उदाहरण हमने किया बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको समझ में आ गए होंगे। एनवा पद कैसे निकालते हैं और उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस, सारे वर्ड प्रॉब्लम्स, ये सब कुछ आपने सीखा आज की क्लास में। क्लास समाप्त करने से पहले एक छोटी सी और ज़रूरी बात आपको बताना चाहता हूँ मैं। जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में अवेलेबल हैं। यहाँ पर हम cbse बोर्ड के साथ साथ अदर स्टेट बोर्ड्स भी कवर कर रहे हैं, जिसमें Delhi board, bihar board, UP board, mp board और राजस्थान बोर्ड है। और अच्छी बात यह है दोस्त कि ये सारी क्लासेज आपको निःशुल्क मिलती हैं, मतलब कि इसके लिए कोई कोर्स आपको परचेज नहीं करना है, ये सब कुछ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और यूट्यूब पर ये सारी क्लासेज अवेलेबल हैं, ये आप देखिए, इसका लाभ उठाइए, इससे ज़बरदस्त पढ़ाई कीजिए। इसके साथ ही आप वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेज ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमें अदर सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे भी फॉलो करना नहीं भूलेंगे और अपनी बेहतरीन तैयारी करने के लिए क्या करेंगे, ई नोट्स और ई बुक्स को ग्रैब करेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है आपको। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं अगली क्लास में। अपना ध्यान रखिए, मैथ्स की प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you so much.